नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल NewsMarkets24 में। आज हम आपको गेहूं से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में बताएंगे। केंद्रीय पूल में गेहूं का स्टॉक कम, किसानों की चिंता बढ़ी। पिछले दो वर्षों के दौरान लक्ष्य से कम खरीद होने और खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस के तहत केंद्रीय पूल में गेहूं का स्टॉक सतहत्तर दशमलव तीन शून्य लाख टन पर आ गया है, जो गत 16 वर्षों का न्यूनतम स्तर है। प्रत्येक वर्ष 1 अप्रैल को खाद्य निगम के पास कम से कम चौहत्तर दशमलव छह शून्य लाख टन गेहूं का बफर स्टॉक रखने के नियम के अनुसार यह प्रचलित है। सरकारी खरीद के क्षेत्र में 2021 में 433 लाख टन गेहूं की रिकॉर्ड खरीद हुई थी, लेकिन 2022 में यह लुढ़ककर 188 लाख टन रह गई। 2023 में भी दो सौ बासठ लाख टन गेहूं खरीदा गया, जो कि निर्धारित लक्ष्य से काफी कम था। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने एक हजार एक सौ बीस दशमलव दो शून्य लाख टन गेहूं के रिकॉर्ड घरेलू उत्पादन का अनुमान लगाया है, मगर खाद्य मंत्रालय ने इसकी खरीद का लक्ष्य महज 300 से 320 लाख टन निर्धारित किया है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में किसानों से 2400 रुपये प्रति क्विंटल की दर पर गेहूं खरीदी जाएगी, लेकिन पंजाब हरियाणा में मिलर्स और व्यापारी ऊंचे मंडी टैक्स के कारण अधिक गेहूं खरीदना पसंद नहीं करते। वाणिज्यिक जगत की उत्थान की कहानी बहुत सारे कारकों पर निर्भर होती है और इसमें अनेक बार किसानों की मेहनत और धैर्य का भी महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर बात भारतीय कृषि उद्योग की हो तो यहाँ भी किसानों के प्रयास और संघर्ष का महत्वपूर्ण स्थान है। हाल ही में एक बार फिर से गेहूं के बाजार में उतार-चढ़ाव देखने को मिल रहा है। विशेषज्ञों का मानना है कि पिछले दो वर्षों में गेहूं के बाजार में कम खरीद होने का एक प्रमुख कारण खुले बाजार बिक्री योजना ओएमएसएस रहा है। इस योजना के तहत चौरानवे दशमलव एक शून्य लाख टन की रिकॉर्ड बिक्री होने से केंद्रीय पूल में गेहूं का स्टॉक सतहत्तर दशमलव तीन शून्य लाख टन पर आ गया है, जो किन्हीं पिछले 16 वर्षों का सबसे कम स्तर है। खाद्य निगम के अनुसार प्रत्येक वर्ष 1 अप्रैल को कम से कम चौहत्तर दशमलव छह शून्य लाख टन गेहूं का बफर स्टॉक रखना चाहिए, लेकिन पिछले वर्षों में इसमें कमी देखने को मिली है। इससे पहले वर्ष 2008 में गेहूं का स्टॉक सिर्फ अट्ठावन लाख टन था, जो किन्हीं पिछले समय के तुलना में कम था। सरकारी खरीद के क्षेत्र में भी असंतोष दिखाई दे रहा है।
2021 में 433 लाख टन गेहूं की रिकॉर्ड खरीद होने के बावजूद 2022 में यह आंकड़ा 188 लाख टन तक ही रहा। उसके बाद भी 2023 में केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने 1120.20 लाख टन के रिकॉर्ड घरेलू उत्पादन का अनुमान लगाया है, मगर खाद्य मंत्रालय ने इसकी खरीद का लक्ष्य महज 300 से 320 लाख टन निर्धारित किया है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में किसानों से 2400 रुपये प्रति क्विंटल की दर पर गेहूं खरीदी जाएगी, लेकिन पंजाब हरियाणा में मिलर्स और व्यापारी ऊंचे मंडी टैक्स के कारण अधिक गेहूं खरीदना पसंद नहीं करते। इस तरह की असंतोषजनक व्यवस्था की वजह से किसानों की चिंता में बढ़ोतरी हुई है और सरकार को इस पर गंभीरता से ध्यान देने की जरूरत है। खबर में सिर्फ इतना ही। इसी तरह के न्यूज़ जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और NewsMarkets24 देखते रहे।